हे भगवान, दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा, यार टेलीफोटो दे देते भाई, दोनों पैसे बचा रहे हैं यानी कि भाई दोनों ही कंपनियां यहाँ पर। दोस्तों OnePlus ने इंडिया के अंदर अपने OnePlus ten T smartphone को लॉन्च कर दिया, जिसे हम कंपेयर करेंगे Oppo Reno eight Pro smartphone के साथ में और आपको बताएंगे कि इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा वाला ज्यादा बढ़िया है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन्स की डिस्प्ले की। तो आपको बता दूं कि OnePlus के अंदर हमें सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की full H D plus fluid AMOLED display दी गई है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। और वहीं दूसरी तरफ Oppo के अंदर भी हमें सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की full H D plus ten bit AMOLED display दी गई है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। यानी कि दोस्तों दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले यहां पर कंटेंट वॉचिंग के हिसाब से एकदम बढ़िया है। और वहीं अगर हम बात करें पिक्सल डेंसिटी की, तो यहां पर दोनों स्मार्टफोन के अंदर है तीन सौ चौरानवे पी पी आई की। साथ ही दोस्तों अगर यहां पर बात करें स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो दोनों स्मार्टफोन यहां पर गोरिल्ला ग्लास फाइव के प्रोटेक्शन के साथ में आते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। और अब बारी आती है दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो आपको बता दूं कि OnePlus का phone out of the box Android twelve के साथ में आता है, जिसमें आपको तीन साल के एंड्रॉइड अपडेट्स और चार साल के सिक्योरिटी अपडेट्स मिलेंगे, जो कि Oxygen O S twelve point one पर बेस्ड है। और वहीं दूसरी तरफ Oppo का फोन भी out of the box Android twelve के साथ में आता है, जिसमें आपको दो साल के एंड्रॉइड अपडेट्स और चार साल के सिक्योरिटी अपडेट्स मिलेंगे, जो कि Color O S twelve point one पर बेस्ड है। यानी कि दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम के मामले में यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन बढ़िया है। लेकिन यार अगर हम यहाँ पर बात करें ना एंड्रॉइड अपडेट्स की, तो भाई उस मामले में OnePlus का फोन यहाँ पर विनर है। और दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करें चिपसेट की, तो यहाँ पर OnePlus के अंदर हमें Snapdragon eight plus gen one five G chipset दिया गया है, जो कि फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। और वहीं दूसरी तरफ Oppo के अंदर हमें दो चिपसेट दिए गए हैं, जिसमें से पहला वाला है Dimensity eight one zero zero Max five G chipset, जो कि फाइव नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। और जो दूसरा है वो है मैरी सिलिकॉन एक्स, जो कि स्पेशली आपकी कैमरा क्वालिटी को काफी ज्यादा एनहांस कर देगा। यानी कि दोस्तों चिपसेट के मामले में यहाँ पर OnePlus का फोन ही विनर है, क्योंकि जो Snapdragon eight plus gen one है ना भाई, तगड़ा चिपसेट है, गेमिंग तो आपको यार मक्खन करवा देगा। और वहीं अगर हम बात करें एंटुटू स्कोर की, तो यहाँ पर OnePlus phone का आता है नौ लाख पचास हजार के करीब, वहीं दूसरी तरफ Oppo phone का आता है आठ लाख बीस हजार के करीब। यानी कि दोस्तों एंटुटू स्कोर के मामले में यहाँ पर OnePlus का फोन ही विनर है। और वहीं अगर हम बात करें स्टोरेज की, तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर हमें U F S three point one वाली स्टोरेज दी गई है। साथ ही दोनों स्मार्टफोन यहाँ पर L P D D R five RAM को भी सपोर्ट करते हैं। और अब बारी आती है दोस्तों बैक कैमरा सेटअप की, तो आपको बता दूं कि दोनों स्मार्टफोन के बैक में हमें ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है। और जो भाई बैक कैमरा सेटअप है ना, वो भी बिल्कुल सेम है, यानी कि जो मेन कैमरा वो है पचास मेगापिक्सल का, जिसमें आपको सोनी का I M X seven six six sensor दिया गया है। अल्ट्रा वाइड कैमरा है आठ मेगापिक्सल का, और जो मैक्रो कैमरा वो है दो मेगापिक्सल का। हे भगवान, दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा, यार टेलीफोटो दे देते भाई, दोनों पैसे बचा रहे हैं, यानी कि भाई दोनों ही कंपनियां यहाँ पर। और वहीं अगर मैं बात करूं मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन फोर के तक वीडियो रिकॉर्डिंग को सपोर्ट करते हैं, लेकिन भाई उसमें भी फर्क है, क्योंकि OnePlus का फोन यहाँ पर फोर के सिक्सटी एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर सकता है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ Oppo का फोन फोर के सिर्फ थर्टी एफ पी एस पे रिकॉर्ड कर सकता है। पूरे पैसे बचाए जा रहे हैं, देख लो भाई आप। और वहीं अगर मैं बात करूं स्लो मोशन मोड की तो दोनों स्मार्टफोन यहाँ पर इसे सपोर्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टेबलाइजेशन में भाई फिर से फर्क है, क्योंकि OnePlus का फोन तो यहाँ पर O I S plus E I S technology के साथ में आता है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ Oppo का फोन सिर्फ ई I S technology के साथ में आता है। सही कह रहा हूं यार, इस प्राइस पॉइंट पे ना ओ I S का ना देना भाई घोर पाप कर रहे हो यार तुम। और वहीं दोस्तों अगर हम बात करें फ्रंट कैमरा की तो यहाँ पर OnePlus के फ्रंट में हमें सिर्फ सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, यानी कि अब तुम पैसे बचा रहे हो यार। और वहीं दूसरी तरफ Oppo के फ्रंट में हमें बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, यानी कि दोस्तों सेल्फी लवर्स के हिसाब से यहाँ पर Oppo का फोन ही बेस्ट है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की तो दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा से आप मैक्सिमम टेन एटी पिक्सल तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अब बारी आती है बैटरी की, तो आपको बता दूं कि OnePlus का फोन अड़तालीस सौ एम ए एच की बैटरी के साथ में आता है, जो कि डेढ़ सौ वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और एक और मजे की बात बताता हूं भाई, सपोर्ट कर रहा है डेढ़ सौ वोट, लेकिन जो चार्जर आ रहा है वो एक सौ साठ वोट का आ रहा है। यार ये लॉजिक नहीं समझ आया भाई, दे देते एक सौ साठ वोट का सपोर्ट ही तुम भी। और वहीं दूसरी तरफ Oppo का फोन पैंतालीस सौ एम ए एच की बैटरी के साथ में आता है, जो कि अस्सी वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर बैटरी और फास्ट चार्जिंग के मामले में OnePlus का फोन ही बेस्ट है। और वहीं अगर हम बात करें नेटवर्क कनेक्टिविटी की तो दोनों स्मार्टफोन यहाँ पर फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ में आते हैं, जिसमें OnePlus का फोन ग्यारह फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है, वहीं दूसरी तरफ Oppo का फोन बारह फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है। साथ ही दोस्तों दोनों स्मार्टफोन यहाँ पर एन एफ सी को भी सपोर्ट करते हैं। और अगर हम बात करें यहाँ three point five M M jack की तो हमें दोनों स्मार्टफोन में से किसी में भी नहीं दिया गया है। लेकिन भाई आपके म्यूजिक लिसनिंग एक्सपीरियंस को बढ़िया बनाने के लिए दोनों स्मार्टफोन यहाँ पर स्टीरियो स्पीकर के साथ में आते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। और वहीं अगर हम बात करें सिक्योरिटी की तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर हमें under display fingerprint sensor plus face unlock भी दिया गया है। और अब लास्ट में हम बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, तो आपको बता दूं कि OnePlus phone के बारह प्लस दो सौ छप्पन जीबी वेरिएंट की कीमत है पचपन हजार रुपए। वहीं दूसरी तरफ Oppo phone के बारह प्लस दो सौ छप्पन जीबी वेरिएंट की कीमत है छियालीस हजार रुपए। बाकी दोस्तों पसंद आपकी है कि आपको दोनों स्मार्टफोन में से किस वाले को बाय करना है, OnePlus को या Oppo को, कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा। और दोस्तों अगर आप इन दोनों स्मार्टफोन में से किसी वाले को बाय करना चाहते हैं तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इन्हें बाय कर सकते हैं। और साथ ही स्मार्टफोन से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग कंपैरिजन देखने के लिए हमारे चैनल Gadgets Point को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।